आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे Pink_Sorrel. ये पिंक कलर के फूल आप देख रहे होंगे, Pink_Sorrel यानी कि Oxalis articulata, Oxalidaceae family का है। खट्टे पत्ते होते हैं और इसके अंदर एस्कॉर्बिक एसिड, ऑक्जेलिक एसिड और कई सारे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। ये पेरिनियल स्पीसीज होती है। इसके अंदर जो नीचे rhizome होता है उससे इसका propagation हो जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके जो leaves होते हैं, उसके जो लिकेट्स होते हैं, उनके अंदर एलिलोकेमिकल इफेक्ट होता है, जो क्या करते हैं, ये अपनी ग्रोथ ही करते हैं और किसी और वीड को बढ़ने नहीं देते हैं। इसलिए आप इसको अगर अपने गमलों में लगाते हैं तो ये वीड को नहीं बढ़ने देता है और अपनी अच्छी ग्रोथ ये कर लेता है। आप इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसकी चटनी बना सकते हैं और यह भूख को बढ़ाने वाला होता है, इंडाइजेशन की समस्या होती है उसको दूर करता है और बहुत टेस्टी खट्टे इसके पत्ते होते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। इसको आप अपने गमलों में, घरों में लगा सकते हैं। और इसके अलावा ये क्या करता है, अगर कोई स्किन की प्रॉब्लम हो तो स्किन की प्रॉब्लम के लिए कहीं खुजली हो या फंगल इन्फेक्शन हो गया हो तो इसको पत्ते को पीसी आप लगा दीजिए। बहुत कॉमनली मस्सों की समस्या हो जाती है, एक्स्ट्रा ग्रोथ हो जाती है, तो आप इसके चटनी बनाइए और उसके ऊपर लगा दीजिए, आसानी से ही है अपना प्रभावकारी तरीके से उसका इलाज कर देता है। कई बार बहुत ज़्यादा प्यास लगती है और बुखार हो जाता है, ऐसी अवस्था में भी आप इसके पत्ते लीजिए, डिकॉक्शन बनाइए और दिन में छः छः घंटे के अंतराल पे चार बार आप इसको ले सकते हैं। बीस से पच्चीस एम एल तक आप इसका डिकॉक्शन बनाकर सेवन कर सकते हैं, लेकिन डिकॉक्शन का सेवन शहद मिलाकर करना चाहिए। कई बार ज़्यादा मात्रा में लेने से हमें इसको बचना चाहिए, है ना। तो बचना इसलिए चाहिए कि इसके अंदर जो हाई अमाउंट में ऑक्जेलिक एसिड होता है वो हमारे body के अंदर पाए जाने वाले कैल्शियम के साथ कंपाउंड बना लेता है और कैल्शियम का शरीर के अंदर एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है। धीरे धीरे शरीर के अंदर कैल्शियम की क्षमता जो कम हो जाती है, उसकी मात्रा कम होती जाती है। इसका हमें ध्यान रखना चाहिए। और ज़्यादा मात्रा में लेने से हाइपर एसिडिटी भी हो जाती है। और इसके अलावा कई बार क्या होता है कि अगर स्वप्न दोष की समस्या है या nightfall की समस्या है तो इसके पूरे प्लांट को आप राख बना लीजिए और राख से क्षार बन जाती है और 200 मिलीग्राम क्षार लेकर उसमें शहद मिलाकर दिन में दो बार सेवन करने से nightfall की समस्या बहुत अच्छे से ठीक हो जाती है। इसकी छार बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसकी राख को आप पानी में घोल लीजिए और पानी में घोलने के बाद उसको 12 घंटे आप रख दीजिए। ऊपर जो निथार के जो पानी आएगा उसको दूसरे बर्तन में इकट्ठा कर लीजिए और धीमे धीमे आंच पे उस पानी को आप पकाएंगे तो पकाने के बाद जब सब सारा पानी उड़ जाएगा, नीचे उसके बॉटम में एक वाइट कलर का जो पाउडर बचेगा वो उसकी छार कही जाती है। उस छार को आप कांच की बोतल में एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए। कांच की जो बोतल होती है प्लास्टिक की बोतल से ज़्यादा सुरक्षित कही गई है। छार रखने के लिए हमेशा कांच की बोतल का ही इस्तेमाल करना चाहिए। आपने ये देखा कि इसका जो डाययूरेटिक प्रभाव है वो हाई ब्लड प्रेशर की समस्या का निराकरण भी करता है। यह अगर कहीं चोट लग जाए, ब्लीडिंग की समस्या हो रही हो, रक्त का प्रवाह रुक ना रहा हो, उसको रोकने के लिए भी आप पत्थरों को पीसकर उसके ऊपर लगा सकते हैं। बहुत अच्छा ये अपना कार्य करता है। विभिन्न प्रकार के यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं, वहाँ भी बहुत अच्छा ये कार्य अपना करता है। इस प्रकार से ये साधारण दिखने वाला पौधा बहुत ही असाधारण इसके गुण हैं और हमारे स्वास्थ्य के संवर्धन में बहुत अच्छी इसकी भूमिका रही है। और इसको आप अपने गमलों में, घरों में संरक्षित कीजिए। इसको खरपतवार समझकर आप इसको हटाइए नहीं, इसको संरक्षित करने की आवश्यकता है। बहुत अच्छा ये प्लांट है। आपको अगर जानकारी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि सभी लोग, व्यक्तियों को, सभी लोगों को ये सही जानकारी पहुंची जा, पहुंचाई जा सके। उद्देश्य गुणों को बताने का नहीं है, उद्देश्य गुणों के साथ साथ उसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट या दुष्प्रभावों को भी सूचना देने का रहता है, ताकि medicinal प्लांट का जो सही मैसेज है जनता में उसको पहुंचाया जा सके। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।